तो welcome back, कैसे हो आप लोग दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं aadhar card और pan card को लिंक करने के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, आपके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे हैं, जैसे कि क्या मेरा aadhar card और pan card link है, या फिर मेरा aadhar card और pan card को लिंक करना ज़रूरी है, या फिर हम नहीं करेंगे aadhar card और pan card को लिंक तो क्या होगा, या फिर ये भी हो सकता है कि हमारे aadhar card और pan card को लिंक करने का भैया लास्ट डेट कब है। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो वीडियो को अंत तक देखते रहिए बिना स्किप किए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे वीडियो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों
आपको यहाँ पर अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और आपका पहला सवाल शुरू होता है यही से, क्या मेरा पैन जो है आधार से जुड़ा है कि नहीं। तो दोस्तों उसको चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और आपको सर्च कर देना है यहाँ पर इनकम टैक्स, और इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं, डायरेक्ट क्लिक करके वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे गूगल में इनकम टैक्स, इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला वेबसाइट है इसमें आपको जाना है, जो कि income tax dot G O V dot in है। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस आपको जो है सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका दूसरा सवाल यहीं से आपका पूरा हो जाता है कि आपका जो है इनकम सॉरी पैन जो aadhar link करना है उनका जो डेट है कब तक है। तो यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है वेबसाइट पर कि एक चार दो हज़ार तेईस तक आपको जो है अपना आधार और pan card को लिंक करना है। तो यहाँ पर हमारा जो है जो डेट वाला जो क्वेश्चन था वो तो यहाँ पर सॉल्व हो चुका है। अब जैसे कि आगे भी बढ़ सकता है डेट, उसका भी कोई वो नहीं है, बाकी फिलहाल तो यही है। अब आपको क्या करना है, अपना जो आधार और pan card जो है लिंक है कि नहीं उसको चेक करना है। तो उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर नीचे में आना है और जैसे आप नीचे में आते जाएंगे यहाँ पर क्विक लिंक्स का एक ऑप्शन मिलेगा। इसी में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा लिंक आधार स्टेटस, ये वाला यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया जो है पेज ओपन हो जाएगा और आपके सामने दो ऑप्शन ओपन होंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर pan card लिखा है, तो pan card जो लिखा है pan card में आपको यहाँ पर ये वाले बॉक्स में pan card का नंबर डाल देना है। नीचे यहाँ पर aadhar card लिखा है, aadhar card नंबर, तो यहाँ पर आपका aadhar card का नंबर डाल देना है। उसके बाद देन दोस्तों यहाँ पर लिखा है व्यू लिंक आधार स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि हमारा जो pan card है aadhar card से पहले से ही लिंक है। तो ये दोस्तों मैंने बहुत पहले ही करा लिया था जब फ्री में हो रहा था, तो अभी के समय में जो है यहाँ पर चार्जेस आपसे लिया जा रहा है। तो चलिए बढ़ते हैं आपके अगले सवाल था।
तो नेक्स्ट सवाल की तरफ।
कि pan card को aadhar card से लिंक करना क्यों ज़रूरी है। तो यहाँ पर गूगल में हम सर्च किए हैं, उसके बाद हमें जो है पता चला कि pan card को अगर आप वित्तीय कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं तो आप पर जुर्माना लगाया जा सकता है। इनकम टैक्स एक्ट की धारा दो सौ बहत्तर बी के तहत आपको दस हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ सकता है अगर आप इकतीस मार्च 2023 तक pan card को आधार से लिंक करा लेते हैं तो।
आपको एक हज़ार रुपये लेट फाइन देना होगा और आपका pan card एक्टिव हो जाएगा। मतलब आप अगर नहीं कराते हैं तो आपका pan card एक्टिव नहीं रहेगा। और दूसरा है आपको जो है दस हज़ार का जुर्माना देना पड़ सकता है। उसके बाद आपका नेक्स्ट सवाल था, अगर आधार को पैन से लिंक नहीं किया गया तो क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर फिर लिखा है कि एक जुलाई 2022 से 31 मार्च 2023 के बीच पैन आधार को लिंक करने वाले पैन धारकों को एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना होगा। pan card धारक एक अप्रैल 2023 से निष्क्रिय हो जाएगा यदि पैन धारक इसे अपने aadhar card से लिंक नहीं कराते हैं। आयकर विभाग ने कर चोरी को नियंत्रित करने और रोकने के लिए पैन आधार को जोड़ना अनिवार्य कर दिया है। तो भाई साहब कुल मिला के यही सब निकल कर आ रहा है कि जो हमने फ्री में किया था तो अब एक हज़ार रुपये हमसे जुर्माना के तौर पर लिया जा रहा है। अगर इसके बाद भी हम अगर नहीं कराते हैं तो हमें जो है दस हज़ार तक के जुर्माना देना पड़ सकता है। साथ ही साथ हमारा जो pan card है वो भी aadhar card से लिंक नहीं होने के कारण डीएक्टिवेट हो जाएगा, यानी कि एक्टिवेट नहीं रहेगा। तो जल्द से जल्द जो भैया incometax के दायरे में आते हैं या फिर उनका जो है इनकम ज़्यादा है, जो कर वगैरह टैक्स वगैरह पटाते हैं, तो बहुत जल्दी अपना जो है एक हज़ार रुपये देकर जल्दी से अपना आधार और pan card link करा लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।